हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम, welcome back to Naqvi Doorstep. दोस्तों आज की हमारी video Shifa college of medicine के हवाले से, इसमें admission two K twenty two and twenty three open है, आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट डेट क्या है अप्लाई करने की और fee structure क्या है इस कॉलेज की, फ़ी बाकी तमाम कॉलेजेस से काफ़ी कम फ़ी है। और इसके अलावा दोस्तों अगर आप डी फार्मेसी में एडमिशन लेना चाहते हैं, हमज़ा मेडिकल कॉलेज लाहौर में आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स हैं, एफ एस सी में आप लोग आएँ, आपको फ़ौरन एडमिशन मिल जाएगा और आप फ़ी भी इंस्टॉलमेंट बेस पे करवाएंगे। फिफ्टी परसेंट फ़ी आप फर्स्ट इंस्टॉलमेंट देंगे और फिफ्टी परसेंट फ़ी आप second instalment after six month देंगे। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड हैं तो आप लोग कांटेक्ट कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं zero three four seven two eleven four nine three five, इस पर आप व्हाट्सएप करें और आपका एडमिशन हो जाए। हमारी video Shifa college of medicine के हवाले से है। ये कॉलेज काफ़ी अच्छा कॉलेज है और इसकी कैटेगरी जो है वो ए कैटेगरी है पीएमसी की तरफ से, पीएमसी के साथ एफिलिएटेड है। इसमें आप फाइव ईयर का जो मेडिसिन का प्रोग्राम है एमबीबीएस मतलब आप कर सकते हैं। और इसमें अप्लाई करने की जो डेट है वो ट्वेंटी फर्स्ट नवंबर से स्टार्ट है और जो लास्ट डेट अप्लाई करने की वो ट्वेंटी सिक्स दिसंबर है। ठीक है, अभी नेक्स्ट महीना आपके दिसंबर का है, आपके पास एक महीना है, ट्वेंटी सिक्स दिसंबर तक आप लोग इस कॉलेज में अप्लाई कर सकते हैं जो कि मंडे बनता है। और अब हम बात करते हैं इसमें fee structure क्या है और बाकी रूल एंड रेगुलेशन क्या है। तो हम इधर डाउनलोड्स पे क्लिक करते हैं और फिर इसका एक फॉर्म हमारे सामने ओपन होकर आ जाएगा, इसको हम देख लेते हैं। ठीक है, तो ये इसमें एडमिशन इन्फॉर्मेशन है एमबीबीएस के हवाले से two K twenty two and twenty three के हवाले से। तो अगर आपके सिक्सटी परसेंट मार्क्स हैं एफएससी में से तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं and have pass the M D CAT examination, जो आपने पीएमसी के एम डी कैट दिया है वो पास होना चाहिए। ठीक है, उसकी जो पासिंग क्राइटेरिया है वो कह रहे हैं कि according to PMC regulation है जो कि क्या है फिफ्टी फाइव परसेंट है। तो अगर आपके एम डी कैट में से वन टेन मार्क्स हैं, you can apply in this college और आपके एफ एस सी में से भी सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। ठीक है, और फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए भी इंफॉर्मेशन है, वो भी इसको रीड आउट कर सकते हैं। नीचे हम आते हैं तो आप लोगों ने ऑनलाइन अप्लाई करना है। मैंने आपको बता दिया कि आप लोगों ने कैसे ऑनलाइन अप्लाई करना है। इनका लिंक नीचे होगा, आपने उसके थ्रू इस कॉलेज में अप्लाई करना है। और जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसमें पासपोर्ट साइज़ आपके फ़ोटोग्राफ्स होने चाहिए with white background, file size and format जो है वन एम बी होना चाहिए और G P E G format भी आप यूज़ कर सकते हैं। और जो फ़ोटो है वो क्लियर होना चाहिए, full face of the person होना चाहिए, सी एन एस सी होना चाहिए स्टूडेंट का, फादर का भी होना चाहिए, एफ एस सी का सर्टिफिकेट होना चाहिए, मैट्रिक की सर्टिफिकेट होनी चाहिए, copy of M D CAT official result होनी चाहिए। ठीक है, तो जब आपका ऑफिशियल रिज़ल्ट आएगा तब आप इसमें अप्लाई कर लीजिएगा। ठीक है, और जो फ़ी है, एप्लीकेशन फ़ी जो है आप जो पे करेंगे बैंक के थ्रू, इनको चलान फॉर्म जिसको हम बोलते हैं वो थाउजेंड है। अक्सर सईद की भी थाउजेंड और इसकी भी थाउजेंड है। तो तमाम कॉलेजेस की तकरीबन एक हज़ार तक फ़ी होगी, या अगर कुछ कॉलेज दो हज़ार तक ले सकते हैं। तो तकरीबन तमाम कॉलेजेस में वन थाउजेंड फ़ी वोचर है। ठीक है, तो आप उसे ऑनलाइन ट्रांसफ़र भी कर सकते हैं। ये बैंक के लिए एच बी एल बैंक के थ्रू आप जो है फ़ीस सबमिट करवा सकते हैं। और इसके अलावा जो है आपका एम डी कैट वो टू इयर्स के लिए वैलिड है और पी एम सी के अकॉर्डिंग आपका जो एम डी कैट पास होना चाहिए। एंड अब हम बात करते हैं कि इसमें मेरिट फार्मूला क्या है। आपके सामने एम डी कैट को 50 परसेंट, एफ एस सी को 40 परसेंट एंड मैट्रिकुलेशन को 10 परसेंट इंक्लूड किया जाएगा। और इंटरव्यू जो है with the faculty of the college is a part of admission process in the person interview with the student and the parent on the day of the fee submission is mandatory. तो फ़ीस सबमिशन में आपका जो इंटरव्यू है इज़ मैंडेटरी। तो बस तो ये कोई ख़ास इंटरव्यू वैसे नहीं है, क्योंकि जब आप फ़ीस सबमिट करवाने जाएंगे अलॉन्ग विद their parents तो आपके जो अब्बू होंगे उसके साथ ही आपका इंटरव्यू होगा। क्या होगा इंटरव्यू? आपसे नाम पूछा जाएगा, अब्बू का नाम पूछा जाएगा, ये क्या है, आपके वालिद हैं, जी मेरे वालिद मेरे साथ हैं, क्या करते हैं, एम बी बी एस क्यों कर रहे हैं, कैसे पे करेंगे, ये चीज़ें आपसे पूछी जाएंगी। रेगुलेशन आप लोग पढ़ सकते हैं। Then अब हम देखते हैं फ़ीस स्ट्रक्चर फाइव इयर्स की। तो भाई एनुअल ट्यूशन फ़ी जो है वो चौदह लाख है, एडमिशन फ़ी ट्वेंटी एट थाउजेंड है, सिक्योरिटी फ़ी सिक्सटी थाउजेंड है एंड यूनिवर्सिटी फ़ी जो है वो ट्वेंटी एट थाउजेंड है। तो फर्स्ट ईयर की इसकी जो फ़ी है वो पंद्रह लाख और सोलह हज़ार बन रही है, जबकि सेकेंड ईयर की फ़ी पंद्रह लाख है और कम हो गई है भाई, सेकेंड ईयर की फ़ी कम है। एंड थर्ड ईयर की फ़ी पंद्रह लाख और सत्तर हज़ार है, जबकि फोर्थ ईयर की फ़ी सोलह लाख और साठ हज़ार है, सॉरी पचास हज़ार है। Then final year की जो फ़ी है वो है सत्रह लाख और पैंतीस हज़ार। ये इस कॉलेज की फ़ी स्ट्रक्चर है और फॉरेन स्टूडेंट्स के लिए ये फ़ी स्ट्रक्चर है। और जो आपने फ़ी जो है वो बैंक ड्राफ्ट के थ्रू या पे ऑर्डर के थ्रू सबमिट करवानी within three days after display of the merit list. And इसके अलावा यह कि P M C student registration fee will be as per P M C notification और सारी चीज़ें आप लोग ये पढ़ सकते हैं। और इसके बाद uh, जो अगर हम हॉस्टल चार्जेस की बात करें, अकोमोडेशन जो है वो चार लाख और बीस हज़ार है पर एनम के हवाले से, पर मंथ जो है पैंतीस हज़ार है और मेसिंग जो है वो दो लाख और चालीस हज़ार है, जबकि पर मंथ सत्रह हज़ार आपसे मेस के चार्जेस लिए जाएंगे। लिस्टें कब अपलोड की जाएंगी आपके सामने है। जो आप लोगों ने अप्लाई करना है इस वेबसाइट के थ्रू आप अप्लाई कर सकते हैं। और जो आपकी लास्ट डेट है वो ट्वेंटी सिक्स दिसंबर है। And display of the first merit list will be on Saturday thirty first December. Twenty six December को लास्ट डेट है, उसके एग्जैक्ट फाइव डेज बाद ट्वेंटी फर्स्ट थर्टी फर्स्ट दिसंबर को आपकी जो फर्स्ट मेरिट लिस्ट है वो अपलोड की जाएगी, जिसमें आपने विद इन थ्री वर्किंग डेज जाना है, अपनी फ़ीस सबमिट करवानी है। Interview will be conducted along parent. और इसके बाद orientation ceremony जो है वो संडे को फिफ्थ फरवरी टू के ट्वेंटी थ्री को की जाएगी। orientation ceremony जिसको वाइट कोर सेरेमनी बोलते हैं, जिसमें आप वाइट कोर आपको welcome किया जाएगा और आपके पेरेंट्स आपके साथ होंगे। और commencement of the regular classes will be on the six February. तो सबसे अच्छी बात जो मुझे इस वीडियो में लगी है।
या हम कह सकते हैं कि इनकी रेगुलेशंस में लगी है कि उन्होंने पूरी जो है रेगुलेशन लाइक क्या क्या कैसे कैसे करना है, पूरी एक अरेंजमेंट्स जो है सिस्टमिक वे में उन्होंने बता दिया कि फ़र्स्ट लिस्ट कब लगनी है, लास्ट लिस्ट कब कब लगनी है, पेरेंट को साथ लेके आना है, आपकी orientation ceremony कब है और commencement of the regular classes will be on the six February two K twenty three. और आप नीचे कुछ चीज़ें पढ़ सकते हैं अगर आप इनसे कांटेक्ट करना चाहते हैं। ये इनका कॉन्टैक्ट नंबर है, ईमेल भी आपके सामने है और लोकेशन भी आपके सामने islamabad में ये कॉलेज सिचुएटेड है। islamabad का ये कॉलेज है, आप लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको अगर ये मेरी वीडियो पसंद आती है, आपको ये मेरी मेहनत पसंद आती है, आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और मेरे यूट्यूब की इस छोटी सी फैमिली को ज्वाइन कर सकते हैं। Thanks for watching.